हेलो दोस्तों, चैनल पर आपका स्वागत है। ज्योतिष के सौ योग की श्रृंखला में आज दसवां योग जिसका नाम है VASUMAN Yog, इसकी परिभाषा। यदि लग्न से या चंद्रमा से तीन छह दस ग्यारह में सभी शुभ ग्रह हों तब यह योग बनता है। अब इसमें शुभ ग्रह कौन से होते हैं? चंद्रमा, बृहस्पति, शुक्र और बुध, ये चार ग्रह इसमें लिए जाते हैं। अब तीन छह दस ग्यारह क्या होता है लग्न से या चंद्रमा से? सबसे पहले लग्न क्या होता है? लग्न जैसा हम सब जानते हैं, ये लग्न होता है, यहाँ पर एल ए लग्न या लग्न ही लिखा होगा कुंडली के अंदर। तो जब भी आप अपनी कुंडली को देखें यहाँ से शुरू करें। अब तीन छः दस ग्यारह हमने कैसे गिनना है? हमेशा हम गिनती इस तरह से करते हैं एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। तो यदि हम लग्न से गिन रहे हैं तो यहाँ पर हम एक नंबर लिखेंगे और दो और तीन यहाँ पर आ जाएगा, चार पाँच छः यहाँ पर आएगा, सात आठ नौ दस यहाँ पर आता है और ग्यारह यहाँ पर आता है। तो लग्न से तीन छः दस ग्यारह में, यानी कि यहाँ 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 या यहाँ सभी चारों शुभ ग्रह चंद्रमा, बुध, बृहस्पति या शुक्र होने चाहिए। ये चारों ग्रह इन चारों जगह पर हो सकते हैं या एक ही जगह पर भी हो सकते हैं या दो जगह पर हो सकते हैं, मगर चारों ग्रह इन्हीं सब में से किसी जगह पर होने चाहिए। उसी तरह से हमने चंद्रमा से काउंट करना है। यदि चंद्रमा कहीं भी हो कुंडली में, अगर हम उदाहरण के लिए लें कि चंद्रमा कुंडली के अंदर यहां पर है, तो यहां से आप एक से शुरू करिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस और ग्यारह। तो यानी कि चंद्रमा यदि जन्म कुंडली में यहां पर हो तो यहां से तीसरे, छठे, दसवें और ग्यारहवें घर में शुभ ग्रह होने चाहिए। अब एक शुभ ग्रह तो स्वयं चंद्रमा हो गए, अब बाकी बचे हमारे पास सिर्फ तीन, जो कि बुध, शुक्र और बृहस्पति। तो उन तीनों में से तीनों के तीनों इन चार जगह में से कहीं पर होने चाहिए। एक एक हो सकता है या दो दो हो सकते हैं या तीन तीन इकट्ठे हो सकते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। इसी तरह से चंद्रमा कहीं भी कुंडली के अंदर हो, आप इसी तरह से उसको कैलकुलेट करिए। और ये योग जैसा कि आप देख ही गए होंगे कॉम्बिनेशन देख के कि ये योग बहुत मुश्किल से बनता है। और जब ये योग बनता भी है किसी की कुंडली में तो दूसरे ग्रहों की जो दृष्टि या युति के द्वारा प्रभाव आता है उसकी वजह से भी इसके रिजल्ट्स में असर आता है। और जो चीज़ हम जानते ही हैं कि यदि कोई भी ग्रह अपनी उच्च राशि में होगा तो अच्छा रिजल्ट देगा। तो यदि जहां भी शुभ ग्रह बैठे हुए हैं, यदि वे अपनी उच्च राशि में हैं तो ज़्यादा अच्छा रिजल्ट आएगा, अगर वो अपनी नीच राशि में है तो वहां पर कम अच्छा रिजल्ट आएगा।
और बेसिकली ये एक अच्छा योग माना जाता है। और ये भी माना जाता है कि जब लग्न और चंद्रमा से हम गिनते हैं तो चंद्रमा के मुकाबले लग्न से यदि ये योग बने तो उसके ज़्यादा अच्छे असर आते हैं। और इसका असर क्या होता है कि दो चीज़ें बोलता है कि व्यक्ति अपने घर में रहेगा और व्यक्ति के पास पैसा धन बहुत होगा। अब घर में रहेगा, ये चीज़ इसलिए भी बोली जाती थी पुराने ज़माने में कि पुराने ज़माने में व्यक्ति अगर अपना घर छोड़ के दूर जाता था तो बहुत टाइम के बाद वापस आता था, तो उसको अच्छा नहीं माना जाता था। मगर एक ही योग देखकर आप फिर भी अपनी कुंडली में कोई डिसीजन मत लीजिए, क्योंकि एक योग कुंडली में जो भी बनता है उसकी वेरिएशन बहुत होती है और कुंडली के अंदर दूसरे भी बहुत तरह के योग बन रहे होते हैं। और इसीलिए ये वाली सीरीज हमने स्टार्ट की है ताकि आप अपनी कुंडली में ज़्यादा से ज़्यादा योग देखना सीख जाएं और उसके बाद उनको हम सम टोटल करके रिजल्ट निकालते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगले वीडियो में हम फिर मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।